नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और आज हम देखेंगे भारत के संविधान का निर्माण। बच्चों, आप जानते हैं कि जो संविधान होता है, आज हम देखेंगे कि संविधान क्या होता है, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। तो चलिए देखते हैं संविधान क्या होता है। आप जानते हैं बच्चों, जिस प्रकार से बहुत सारे तरीके होते हैं, विभिन्न प्रकार की संस्थाएं जो होती हैं। पहले हम समझते हैं कि राष्ट्र क्या होता है, है ना। राष्ट्र आप जानते हैं, राष्ट्र या देश किसे कहा जाता है। तो निश्चित तौर पे आप ये समझते होंगे कि जो राष्ट्र होता है उसकी सीमाएं होती है, वहाँ पे बहुत सारे नदियाँ होती है, पहाड़, ये आप समझ ही सकते हैं, लोग होते हैं, संपदा होती है, वन होते हैं, खनिज होते हैं और भी बहुत सारी चीजें होती है। इसके अलावा जो राष्ट्र होता है उसे बनाने के लिए मुख्य तौर पे एक चीज जो होती है वो होती है नियमावली। और ये नियमावली बताती है कि किस प्रकार से हम अपने देश का संचालन करेंगे। यहाँ रहने वाले जो लोग हैं, जो व्यक्ति हैं, जो वस्तुएं हैं, उन सभी चीज़ों का प्रबंधन किस प्रकार से किया जाएगा। क्योंकि हमने देखा है एक देश में बहुत प्रकार की चीज़ें होती हैं, नदी है, पहाड़ है, पर्वत है, साथ ही साथ और भी बहुत सारी चीज़ें आपने देखी होंगी। तो अब यदि व्यक्ति है, जो लोग हैं, वो किस प्रकार से अपना जीवन जिएंगे, उस राष्ट्र पे अपना व्यवहार, आचार, विचार किस प्रकार से रखेंगे, जो वन संपदा है उसका दोहन कैसे किया जाएगा, नदी, पहाड़, एक और है धर्म, उसका पालन किस प्रकार से किया जाएगा, लोग किस प्रकार से चीज़ों को करेंगे, किस प्रकार से नियम बनाएंगे, जो नौकरी के नियम हैं और भी बहुत सारे नियम हैं, वो सारी चीज़ें एक हद तक किसी भी प्रकार से इससे जुड़ी होती हैं। जो नियमावली होती है, साथ ही साथ शिक्षा है, और सभी चीज़ों के लिए नियम बनाने की आवश्यकता होती है। जो संविधान होता है वो अपने अंदर सारी चीज़ों को समेट कर रखता है। अर्थात मुख्य तौर पे जो संविधान होता है वो देश की शासन व्यवस्था, आधारभूत सिद्धांत जो हैं वो अपने अंदर संभाल कर रखता है। साथ ही साथ इसमें न सिर्फ व्यवस्थाएं होती है बल्कि इसका मूल उद्देश्य जो होता है, राष्ट्र का मूल उद्देश्य क्या है, ये उसके अंदर समाहित होता है। इसके साथ साथ सीमाएं जो होती हैं राज्यों की, देश के अंदर बहुत सारे राज्य होते हैं, आप राज्य का हम राज्य होते हैं, राज्य की सीमाएं क्या हैं, राज्य के कुल मिलाकर अधिकार क्या हैं, ये सारी चीजें संविधान में लिखी होती हैं। एक उदाहरण के तौर पे आप समझ सकते हैं कि आपके स्कूल की जो नियमावली है, अर्थात जो आपके स्कूल में आपको किस प्रकार से रहना है, प्रार्थना करना है, किस प्रकार से क्लासेस अटेंड करना है, आपको किस प्रकार के अपने व्यवहार को रखना है, किस प्रकार से आपको परीक्षा देना है, परीक्षा किस प्रकार से ली जाएगी, पेपर किस हिसाब से सेट होंगे, और भी बहुत सारी चीज़ें जो आपके स्कूल की संचालन की होती है, सारी बातें जो कि वो एक तरह से आपकी स्कूल की नियमावली कहलाई जाती है। उसी प्रकार राष्ट्र की जो नियमावली होती है, राष्ट्र की जो विभिन्न प्रकार की बातें होती है, उसकी व्यवस्था होती है, सिद्धांत होते हैं, उद्देश्य होते हैं और पूरी जो रूपरेखा होती है एक देश की, वो संविधान के अंतर्गत होता है। अर्थात आप संविधान को एक तरह से एक नियमावली मान सकते हैं, एक नियम मान सकते हैं। चूंकि हमारा देश 1947 को आजाद हुआ, तो इससे पहले हमारे देश में अलग प्रकार की व्यवस्था थी, बहुत सी राजे रजवाड़े थे, बहुत अलग अलग प्रकार से बटा हुआ था। लेकिन जब देश आजाद हुआ, स्वतंत्र हुआ, हमने पहले देखा था कि उपनिवेशवाद से हमें मुक्ति कैसे मिली थी, तो हमारे पुराने वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये हुआ। जब देश स्वतंत्र हुआ तब हमारे देश के जो विचारक थे, बुद्धिजीवी थे और जो नेता थे, उन्होंने बहुत लंबे समय तक इसको चीज को अपने मन में रखा हुआ था कि जब देश आजाद होगा तो किस प्रकार से देश का संचालन किया जाएगा। संविधान जो है देश के संचालन के लिए नियम बताता है, चीजें बताता है कि किस प्रकार से देश का संचालन होगा, किस प्रकार से हम अपने पड़ोसी देशों से व्यवहार रखेंगे, किस प्रकार से हम अपना व्यवहार रखेंगे, किस प्रकार से हम विकास के पथ पर आगे बढ़ेंगे, और उसके लिए संविधान बनाया जाता है। संविधान एक बार नहीं बनता, बहुत लंबे समय तक इसे बनाया गया था और इसके बाद भी कुछ खामियां या कुछ इस प्रकार की बातें दिखाई दी कि उसमें सुधार की आवश्यकता है, तो संविधान का संशोधन भी समय समय पर किया जाता रहा है। चूँकि मूल उद्देश्य होता है राष्ट्र का विकास, राष्ट्र की सीमाओं मर्यादाओं को निर्धारित करने के लिए संविधान का निर्माण किया जाता है। और संविधान अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण दस्तावेज है, वो एक प्रतिबिंब होता है कि किस प्रकार से देश का विचार और व्यवहार होगा। मुख्य तौर पे ये देखने वाली बात है कि हमें संविधान की आवश्यकता क्यों होती है। वैसे तो हम देश चला सकते हैं, लेकिन संविधान की आवश्यकता क्यों, एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि देश तो चलता है लेकिन संविधान की आवश्यकता पड़ती क्यों है। हमने देखा कि मुख्य तौर पे ये जो संविधान है उसमें नियमों और प्रावधानों का समूह होता है। अभी नियम प्रावधान क्या होते हैं? नियम प्रावधान वो चीजें होती है जो कि पूरे देश की व्यवस्था को निर्धारित करती है, किस प्रकार से देश बना है, किस प्रकार से राज्य हैं, उनका व्यवहार केंद्र के साथ किस प्रकार से होगा, लोग जो हैं किस प्रकार से अपने काम को करेंगे। जो लोकतंत्र है इसमें पूरे देश की जनता भागीदार होती है। अब अगर जिस चीज में पूरे देश की जनता भागीदार है तो वहां पे हमें निर्धारित करना होता है कि सभी को इसमें अपना हिस्सा लेना है लोकतंत्र में। तो लोग किस प्रकार का व्यवहार करेंगे, जो केंद्र है वो क्या कार्य करेगा, राज्य क्या कार्य करेगा, हर किसी के लिए उनका कार्य निर्धारित होता है। जनता के लिए कार्य होता है, राज्य के लिए, केंद्र के लिए, सभी के लिए निर्धारित किया जाता है कि किस प्रकार का व्यवहार वो करेंगे। जो सभी व्यक्ति हैं, पूरे देश के लोग हैं, वो मिलकर देश को चलाते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा बच्चों, हमने पहले चर्चा भी की थी कि यहाँ पर जो मतदान के द्वारा गठन किया जाता है, पूरे जो सांसद होते हैं, विधायक होते हैं, मुख्यमंत्री होता है, प्रधानमंत्री, सभी के लिए वोटिंग होती है और फिर देश की जनता ही एक तरह से पूरे देश को चलाने के लिए लोगों को निर्धारित करती है कि कौन क्या कार्य करेगा। बहुत सारे राजनीतिक दल हैं और सबके अपने अपने अलग अलग एजेंडे होते हैं कि किस प्रकार से वो अपना काम करेंगे, लेकिन उन सबको संविधान के आधार पे चलना होता है। चाहे वो कुछ भी काम यदि उनको करना है, कहीं पुल बनाना है, सड़क बनाना है और अलग अलग प्रकार की योजनाएं बनानी है, लोगों के लिए नियम बनाने हैं, लोगों के लिए योजनाएं बनानी है, तो उन्हें इस चीज को देखना पड़ता है कि संविधान में क्या लिखा गया है और किस प्रकार से हित जो है, जनता का हित, वो पूरा किया जाएगा। संविधान से ऊपर कोई नहीं जा सकता। संविधान में जो बातें लिखी गई हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। अभी ये समझ लेते हैं कि कुल मिलाकर जो नियम प्रावधान है उनका समूह है। ये नियम प्रावधान राज्य को, देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए बने हुए हैं। जब देश स्वतंत्र हुआ था 1947 में, तब ये सारे नियम बनाए गए थे। लगभग 2 साल से भी ज़्यादा समय इसमें लगा था और इनके लगने के बाद चूंकि एक बहुत लंबी चौड़ी प्रक्रिया थी, बहुत लंबा चौड़ा कार्यवाही हुआ था, तो 2 साल इसमें पूरा लगा, लंबा समय लगा। लेकिन जब इसे बनाया गया तो बहुत हद तक ये अपने आप में पूर्ण था। बहुत लंबे समय तक इसमें लगने का कारण ये था कि इसे बार बार अलग अलग स्थानों पर इसका वाचन किया गया, लोगों को दिखाया गया, लोगों से राय ली गई और उसके बाद इसे पूर्ण रूप दिया गया। तो ये जो समय सीमा लगी, कुल मिलाकर 2 साल 11 माह 18 दिन का समय लगा। तो संविधान था, इसके निर्माण में लगा। अब इसकी आवश्यकता क्यों है? हम जानते हैं कि देश अलग अलग तरीके से काम चल सकता है, लेकिन हमें यदि सुगठित तौर पे और सही तरीके से देश को चलाना है तो नियमों की आवश्यकता होती है, प्रावधानों की आवश्यकता होती है कि किस प्रकार से। जैसा हम देखते हैं कि हर 5 साल में चुनाव होते हैं, तो चुनाव होने के बाद लोग बदल जाते हैं, चीज़ें बदल जाती है, लेकिन देश का जो मुख्य तौर पे विचार है, देश का जो व्यवहार है, वो पूरी दुनिया के साथ नहीं बदलना चाहिए। ये संविधान की मुख्य बात है और इसी चीज़ को ध्यान रखने के लिए इसे बनाया गया है। जो सरकार का निर्माण, सरकार गठित करने का जो तरीका है, ये भी संविधान में तय किया गया कि किस प्रकार से सरकार का गठन होगा, किस प्रकार से यहाँ के लोग जो हैं उनके मौलिक अधिकार होंगे, कौन कौन से उनको अधिकार मिलेंगे। साथ ही साथ इसमें एक चीज़ और देखा गया था कि कौन से अधिकार लोगों को मिलने चाहिए, उस पर भी बहुत हद तक चर्चा की गई। देश के जो नागरिक हैं उनको बहुत सारे अधिकार राष्ट्र की ओर से मिले हुए हैं, जो कि ये निर्धारित करते हैं कि किस प्रकार से व्यक्ति अपना जीवन यापन कर सकता है, अपना काम कर सकता है। तो इसमें जो है सबके लिए लक्ष्य निर्धारित किया गया है, सबके लिए समानता, न्याय, स्वतंत्रता, भाईचारा, ये सारी चीज़ों का उल्लेख किया गया है। और इसी के कारण संविधान बहुत आवश्यक हो गया है। जो दुनिया में हर प्रकार का गुलामी, अत्याचार, असहिष्णुता, डर, अभाव जो होता है, यदि संविधान ना हो तो ये सारी चीज़ें दिक्कत आ सकती है। और इन सभी चीज़ों को दूर करने के लिए, चूँकि जब देश का निर्माण किया गया था तब उस समय के जो विचारक थे उन्होंने ये बहुत हद तक विचार किया कि जब देश बन रहा है तो हमें इस प्रकार से नियम अपने लोगों को देने चाहिए जिससे सभी के साथ न्याय हो, किसी का शोषण मत हो और किसी को आगे बढ़ने की दौड़ में पीछे ना होना पड़े। तो उसके लिए संविधान जो है सबको एक स्थान प्रदान करता है, सबको आगे बढ़ने का समान अवसर देता है। और संविधान के द्वारा हम ये चीज़ें समझ सकते हैं कि कौन सी चीज़ें गलत है, कौन सी चीज़ें सही हैं। क्योंकि हमें जो मौलिक अधिकार मिले हुए हैं संविधान की ओर से मिले हुए हैं, तो जब कोई किसी के अधिकारों का भी हनन करता है तो उसके खिलाफ अपील करने के लिए, साथ ही साथ उसे अलग अलग स्थानों पर अपने अधिकारों के लिए बात करने की स्वतंत्रता भी है। और यही एक बहुत बड़ा कारण है कि देश के लोग जो हैं वो बहुत हद तक संविधान के संरक्षण में अपना जीवन यापन कर सकते हैं। तो संविधान सभी के लिए बहुत आवश्यक है और हमें ये समझना बहुत जरूरी है कि संविधान के होने से हमें बहुत सारी स्वतंत्रताएं मिलती है। एक हद तक हमें ऐसा स्थान मिलता है, हमें एक हद तक ऐसी चीज़ें मिलती हैं जिससे हम आसानी से सुखपूर्वक अपना जीवन जी सकते हैं और अपने परिवार साथ ही साथ समाज के विकास के लिए काम कर सकते हैं, लोगों के साथ मिलकर रह सकते हैं, राष्ट्र निर्माण के लिए भागीदारी कर सकते हैं। चूंकि मतदान का अधिकार सबको होता है, सार्वभौमिक वयस्क मतदान मताधिकार का यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, जिससे जनता जो है वो अपने शासकों का अर्थात शासन करने वाले लोगों का निर्धारण करती है। और ये सारी चीज़ें संविधान की ओर से दी गई है, तो संविधान बहुत आवश्यक है। और संविधान की आवश्यकता बहुत हद तक तब और पता चलती है जब हम इस प्रकार के देश देखते हैं जहाँ पे संविधान जो है, हमने पहले देखा था कि उपनिवेशों का खात्मा कैसे हुआ और इसके बाद जो देश थे उन्होंने किस प्रकार से अपना कार्यकाल किया। तो वहाँ पे आप उस चैप्टर को आप देखेंगे तो आपको निश्चित तौर पे समझ आ पाएगा कि जो संविधान है उसने बहुत हद तक हमें इस प्रकार का रास्ता दिखाया कि हम निर्बाध रूप से देश 1947 से आज़ाद हुआ है और उसके बाद से निरंतर हम अपने देश को आगे बढ़ाने के मार्ग पर अग्रसर हैं। बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पे संविधान इस तरह से नहीं बना था और इसी के कारण बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी दिक्कतें हुई। अलग अलग देशों का आप जिक्र देख सकते हैं जो हमारे साथ स्वतंत्र हुए थे, लेकिन आज की स्थिति में और हमारी जो स्थिति है उनसे बहुत बेहतर है, बहुत अच्छी है। तो संविधान की आवश्यकता में आज के लिए इतना ही साथियों। आपसे अनुरोध है कि हमारे साथ जुड़े रहिए, साथ ही साथ हमारे वीडियो को अवश्य लाइक करिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए इस वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करेंगे, जिससे आप हमसे जुड़ जाएंगे और हम आपको इसी प्रकार वीडियो दिखाएंगे। तो हम फिर आएंगे आपके साथ भारत के संविधान का निर्माण के बारे में और चर्चा करेंगे। तो आज के लिए इतना ही साथियों। मैं PC Verma आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।